नमस्कार दोस्तों, न्यूज़ क्लिक के पड़ताल दुनिया भर में आपका स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं bangladesh, हमारा पड़ोसी देश bangladesh जिस तरह की राजनीतिक उथल-पुथल से गुजरा है, पांच अगस्त के बाद जिस तरह से वहां पर सीन बदला है, उसने बहुत बड़े सवाल उठाए हैं। सवाल वहां के आंदोलन को लेकर, आंदोलन के बाद sheikh hasina का भारत में होना और वहां पर Muhammad Yunus की कमान संभालना, छात्र नेताओं का Muhammad Yunus पर भरोसा जताना, यह सब जिस तेजी से घटनाक्रम सामने आया है एक डेढ़ महीने के भीतर, उसने जमहूरियत को लेकर यानी डेमोक्रेसी को लेकर और डेमोक्रेसी में कौन-कौन से तत्व कितने प्रभावकारी होते हैं, कब बड़े चेंज की तरफ बढ़ते हैं, इसे लेकर एक लंबी डिबेट शुरू की है। इस पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं न्यूज़ क्लिक के फाउंडर संपादक प्रबीर पुरकायस्थ। प्रबीर, किसी ने सोचा नहीं था जून में sheikh hasina भारत आई थी, यहाँ पर कई समझौते भी हुए भारत सरकार के साथ, कि इतनी तेजी से घटनाक्रम बदलेगा। आज हम और आप बैठकर अगस्त में बात कर रहे हैं, sheikh hasina भारत में शरण लिया हुआ है उन्होंने और Muhammad Yunus ने वहां पर कमान संभाली है। सोलह लोगों की टीम है। ये जो चेंज है ये इतना तेज हुआ या पहले से आपको लगता है चल रहा था?
देखिए, ये बहुत दिन ये चीज़ें धीरे धीरे जिस रास्ते पे इस वक्त आया, जिस कगार पे आया है, बहुत दिन से चल रहा था। क्योंकि सवाल प्रश्न चिन्ह जो है दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में बहुत ज़्यादा था। लोग दो हज़ार चौदह की भी बात कर रहे हैं, पर दो हज़ार चौदह में ये इस तरह से नहीं था जो दो हज़ार उन्नीस में खड़ा हुआ था कि वो चुनाव भी एक हिसाब से रिग किया गया था sheikh hasina को जीतने के लिए।
मतलब चुनावी धांधली की गई थी।
तो धांधली की गई थी। खास तौर से जो तत्व वहाँ पर विरोध करते हैं, कुछ हद तक तो उसमें कम्युनल फोर्सेस भी है, जमात उसमें एक अंश है, खालिदा जिया और जमात की एक अलायंस सा था, वो भी उसमें एक रोल प्ले करता था। पर उसके साथ साथ यह भी है कि जनता को अपना वोट, अपना ओपिनियन न बताने देना, चाहे जो भी इश्यूज हो, उसको आप राजनीतिक तरह से तरीके से मुकाबला न करके अगर आप चुनावी तरीके से करना चाहे चाहेंगे कि वोट ना देने दें, कैंडिडेट ना खड़े करने दें, प्रचार ना करने दें, और धांधली की बात भी बड़े पैमाने पे दो हज़ार उन्नीस की इलेक्शन में आई थी।
हकीकत है कि वो इलेक्शन जिसको फ्री एंड फेयर इलेक्शंस कहेंगे हम, वो नहीं था। और यह भी सही है कि इलेक्शन में धांधली थोड़ी बहुत तो होती है, पर जिस तरह धांधली हुई थी वो एक क्या कहेंगे लेजिटिमेसी ऑफ the ruler जो होता है, जिसकी लेजिटिमेसी होती है, उस पर सब प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। और दो हज़ार चौबीस में उसका विस्फोट हमने देखा, जबकि उन लोगों को लगा कि हमारा वोट हम हमें नहीं डालने दिया गया, हमें नेता जो हम चाहते उनको चुनने नहीं दिया गया, और इसके लिए वो बड़े पैमाने पर रास्ते में निकले। इस
क्योंकि दो हज़ार चौबीस में तो विपक्ष विहीन चुनाव था, सारे विपक्ष को ही जेल में डाल दिया गया था और Yunus भी जेल में थे और खालिदा जिया तो खैर लंबे समय से जेल और फिर मेडिकल रीजंस के लिए हाउस अरेस्ट।
Yunus भी जेल में थे,
तो चौबीस में तो बहुत जिसे कहें कि एक खुला खेल हो गया था तानाशाही रिजीम का, sheikh hasina की।
मुखौटा भी नहीं रहा एक हिसाब से आप जब कहेंगे। पर ये अंदाज़ा नहीं था कि इतनी तेज़ी से इतना बड़ा मूवमेंट खड़ा हो जाएगा। और उस पर ज़रूर जमात की रोल रही है, ऐसा नहीं है। मिलिट्री की दोगलापन, एक वक्त पे जाके प्रोटेक्शन प्राइम मिनिस्टर से विड्रॉ करना, ये भी रहा है। पर जो हकीकत है उसको भी हमें देखना पड़ेगा कि असंतोष जिस पैमाने पे था और जनता को अपना राय न देने दिया जाए, उस पर जो आक्रोश था वो प्रकट सामने हुआ, खास तौर से इस इशू पे कि जब कहा गया कि जो इकहत्तर में संघर्ष लड़े थे आज़ादी के लिए, उनके नेक्स्ट जनरेशन को भी एक हिसाब से आरक्षण देंगे।
जी, आरक्षण देंगे को, हाँ जी
ये सब चीज़ें ख़ास तौर से क्योंकि यूथ अनएम्प्लॉयमेंट है, एडुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट है, तो ये देखते हुए स्टूडेंट्स के लिए वो एक क्या कहेंगे चिंगारी बन गया जिसका विस्फोट हमको देखने को मिला। पर अभी भी ये कहना पड़ेगा कि जब इस तरह सब चेंज होता है, क्या होने वाला है बताना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि एक हिसाब से हर तरह के ताकत इसमें शामिल है। अमेरिका के पक्ष में कुछ लोग हैं, मिलिट्री में उसका घुसपैठ है या नहीं है सवाल है। जमात जो कि अभी भी ये समझते हैं कि pakistan को टूटना नहीं चाहिए था और bangladesh को Secular मुल्क नहीं एक इस्लामी मुल्क बनना चाहिए, ये भी उनके हिसाब है, उनके उनका समझ है।
जी।
तो ये समझ एक तरफ है, उसके साथ साथ स्टूडेंट्स एक हिसाब से अनजाने पॉलिटिकल ताकत है, वो मैदान में इस वक्त है। तो ये ताकत किधर जाएगी, कैसे जाएगी, उसकी संबंध अमेरिका के साथ क्या है, Yunus का संबंध अमेरिका के साथ क्या है, ये सब सवालें हैं। पर हकीकत ये है कि bangladesh की जो इकोनॉमिक स्थिति है इसमें वो इंडिया के साथ, भारतवर्ष के साथ, चीन के साथ, अमेरिका के साथ, तीनों के साथ संबंध बनाए रखना चाहते हैं।
हाँ, Yunus ने इसका इंडिकेशन भी दिया। उन्होंने कहा कि मैं बड़ी ताकतों से संबंध अपने बनाए रखने होंगे और हमें सरवाइव करने के लिए जरूरी है। यहाँ पे आपने जो दो हाँ,
और ऑब्जेक्टिव है ये, ऑब्जेक्टिव सिचुएशन यही बतलाता, असलियत यही है कि bangladesh जैसा देश, बड़ा देश है, छोटा देश नहीं है, बड़ा देश है, इकोनॉमी भी बड़ा है, इस वक्त काफ़ी अच्छा इकोनॉमिक स्थिति में चल रहा था, उनका पर कैपिटा इनकम हिंदुस्तान से आगे चला गया था, बेहतर था, pakistan से तो आगे था ही।
बाहर भारत से बेहतर था। जी
तो ये देखते हुए bangladesh को एक मामूली इकोनॉमिक ताकत न समझे, पर हकीकत जो है कि तीनों देशों के साथ अगर वो मिल के नहीं चलेंगे तो इनकी इकोनॉमी इस अच्छी तरह से चल नहीं सकता। खास तौर से सबसे बड़े इकोनॉमी जो एशिया में है चीन, इसके बाद भारतवर्ष, दो ही इनके आ, क्या कहेंगे नेबर्स हैं।
जी।
तो इसके साथ साथ बर्मा की हालत भी काफ़ी नाजुक है, Myanmar बर्मा की हालत नाजुक है, और उसके साथ साथ अस्थिरता जो bangladesh में भी है, चिटागोंग हिल्स वगैरह, सिलेट, इन प्रदेशों में जो हमारा यहाँ पर भी आता, भारत से लगवा हिस्सा जो है मिजोरम, आपका त्रिपुरा, इन सब जगहों पे भी इसका असर पड़ता है।
खराब है, हम्म, भारत से जुड़ते हैं। जी।
तो अभी तो मेते वाला इशू तो है ही हमारे सामने, कुकी मेते इशू है ही, ये सब उस इलाके के साथ है जो कि बर्मा और bangladesh के बॉर्डर से जुड़ा हुआ है।
जी जी।
तो इन सब देखते हुए bangladesh का एक स्थिरता, एक स्टेबिलिटी हमारे लिए अहमियत रखती है, और इसीलिए सब देशों की ज़रूरत यही है कि इसमें एक ऐसा राजनीति वहाँ पर कायम होने दे जिसपे कम से कम कुछ लिबरलाइजेशन हो पॉलिटिकली, और दूसरे पार्टियां जो है ताकतें हैं, इंक्लूडिंग आवामी पार्टी जिस इस वक्त जो के निशाने में है स्टूडेंट्स की, दूसरों की, वो भी अपना भूमिका प्ले कर पाए, क्योंकि वो भी बड़ी पार्टी है, उसकी भी एक क्या कहेंगे गहरा रूट्स रहा है समाज के अंदर।
जी,
तो इन सब को देखते हुए भारतवर्ष हो, अमेरिका हो, चीन हो, इसको इसमें इन जगहों पे अपना राजनीति ना करके यहाँ की जो राजनीति है उसको सही रास्ते में लाने में उनको मददगार मदद देनी चाहिए, और उसमें जो भी उंगली घुसाएगा मेरे हिसाब से ना उनके लिए ना bangladesh के लिए अच्छा अच्छा होगा।
क्योंकि Yunus ने आते ही दो चीज़ें बहुत साफ कही, और क्योंकि भारत के पर्सपेक्टिव से भी काफ़ी सवाल सिर्फ वहाँ पे जो बसने वाले हिंदू हैं, जो माइनॉरिटी है, उनको लेकर था।
और जमात का असर आपने बताया ही, वो सब हम जानते हैं कि उन्होंने इस बात को दोहराया कि bangladesh वो Secular चाहते हैं और यह नहीं चाहते कि किसी पर भी हिंसा हो, और यहाँ तक कि वो शक्तिपीठ भी गए यह दिखाने के लिए कि भाई हिंदू या Bengali हिंदू जो हैं उनको हम प्रोटेक्ट करने के लिए पूरी तरह से मुस्तैद हैं। जो दो नए चेहरे, सोलह लोगों की एक एडवाइजरी काउंसिल बनी है, उसमें जो दो चेहरे हैं, दो चेहरे छात्र आंदोलन से आए हुए हैं, नाहिद इस्लाम और आसिफ Yunus, जो बहुत नौजवान हैं, पच्चीस छब्बीस साल के हैं, जिन्होंने ये आंदोलन पूरा लीड किया। इसमें दो सवाल, एक एक सवाल तो ये कि जो Secular Bangladesh है, क्योंकि हमने यह भी तस्वीर देखी कि मुजीबुर रहमान की मूर्ति गिराई गई, रविन्द्रनाथ टैगोर के सोनार बंगला पर हमला हुआ, इधर Yunus खड़े हैं, दूसरी तरफ एक जो अमरीकी प्रेशर है, और क्या इस पूरे जो अपसर्ज था इसे सिर्फ और सिर्फ अमरीकी प्रभाव कह के खारिज किया जाना चाहिए या इसकी ज़मीन आप देखते हैं?
मेरे ख्याल से अमरीकी या जमात के सिर्फ क्या रोल रहा है इससे इसको चिन्हित नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें और भी शक्तियां थी और इसमें कोई दो राय नहीं है कि दो हज़ार चौदह के चुनाव छोड़ दे उसमें प्रश्न चिन्ह है। मेरे ख्याल से इतना बड़ा प्रश्न चिन्ह नहीं है। मेरे ख्याल से ब्रॉडली उसको हम कहेंगे जनवादी जो विचार था उस वक्त, उस हिसाब से हसीना जीती थी। पर दो हज़ार उन्नीस और चौबीस ख़ास तौर से ये विवादास्पद है और इसमें कोई दो राय नहीं है कि दो हज़ार चौबीस के चुनाव आम जनता वहाँ पर स्वीकार नहीं किया, उसका जो राय निकला उसको स्वीकार नहीं किया और इसका वजह साफ है, उसमें जाने की जाने की ज़रूरत नहीं है। पर इसकी शक्तियाँ जो उसके विरोध में खड़े हुए थे, जो आए हैं, जिस मूवमेंट से एक हिसाब से आए हैं, मिलिट्री हस्तक्षेप नहीं किया, हट गया एक स्तर पे जाके, इसके बाद हट गया। तो ये सब कह कह ये सब देखते हुए क्या वहाँ भविष्यवाणी करें हम, क्योंकि अभी भी जो सिचुएशन है पॉलिटिकली फ्लूइड है, तो उसको किसी तरह से ये नहीं सोचना चाहिए अमरीकी है, जमात है, जमाती बन गया है, ऐसा नहीं सोचना चाहिए।
हम्म हम्म
Secular फोर्सेस भी वहाँ पर है और ख़ास तौर से जो स्टूडेंट मूवमेंट है वो तो साफ शब्दों में कहा है कि वो उस तरह की ताकत को नहीं चाहते जो जो Secular ना हो, जो इस्लामिस्ट ताकत है उसके साथ नहीं जाना चाहते।
तो यही वजह से उनकी पसंद Yunus थे, उनको लगा कि एक रास्ता जो बड़ा चेहरा है जिसके नाम पर स्टेबिलिटी आ सकती है वो Yunus हो सकते हैं।
कम से कम पानी को थोड़ा शांत करने के लिए इस वक्त Yunus जैसे चेहरा जो कि इतना विवादास्पद नहीं है उसको लाए लाने का इसीलिए इनका कोशिश था, क्योंकि बड़े चेहरे इस पार्टी में तो उस पार्टी में इस वक्त हैं, उनको बीच में लाने का, इस सामने लाना अभी किसी को लगा कि इस पर ठीक नहीं होगा, तो स्थिरता जो है bangladesh की नहीं रहेगी, स्टेबिलिटी नहीं रहेगी। अब देखते हैं ये क्या इस पे होता है, बहुत हद तक डिपेंड करेगा। अमेरिका जैसी शक्ति है, pakistan में हमने देखा हस्तक्षेप किया इमरान के खिलाफ मिलिट्री के साथ, ठीक है ना, उसका तो साफ उनका केबल जो आया था उनकी डिप्लोमेटिक कोर की तरफ से pakistan में जो प्राइम मिनिस्टर के पास आया था, उसमें साफ कहा गया था कि धमकी है, अगर आप ऐसे करोगे तो हमारे पास और भी चारा है pakistan में।
जी, जिस मतलब इमरान को नहीं बनने देना चाहते थे, इमरान नहीं बने प्रधानमंत्री।
हाँ, इमरान को हटाने का साफ धमकी ये था कि आप अगर ये रास्ते में चलोगे आपको हटाए हटाया जाएगा।
जी
जो हुआ कि इमरान उसको पब्लिक किया तो उसके बाद उनको हटा हटा दिया गया।
जी
तो ये जो है इस तरह के राजनीति अगर bangladesh में होगा तो उस पर सबको उसको झेलना पड़ेगा। और ख़ासतौर से हम बैठे हुए हैं बगल में, तो हमारे पर तो ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। और एक चीज़ bangladesh को जब हम बात करते हैं उसकी वहाँ कम्युनल फोर्सेस की भी बात जिक्र हमने किया है, जमात जो वहाँ पर एक कम्युनल फोर्स है, उसके साथ साथ याद याद रखना पड़ेगा कि हमारे यहाँ से जो लगातार बांग्लादेशी घुसपैठिया कहा जाता है, बांग्लादेशियों को बांग्लादेशी घुसपैठिया के अलावा न और कुछ संज्ञा न देना है यहाँ पर आम जो चर्चा में ख़ास तौर से उन तबकों से होता है जो अपने आप को एक हिंदू राष्ट्र की तरह से आइडेंटिफाई करते हैं।
जी,
और कई बार हमने देखा है कोई भी मुसलमान हो तो उनको घुसपैठिया, बांग्लादेशी घुसपैठिया कहने कहना शुरू कर देते हैं।
जी।
खास से मैं बंगाल से हूँ तो ये तो यहाँ यहाँ पर भी ये चीज़ें हमारे सामने है,
मतलब तीन राज्यों की तो इमीडिएट politics, बंगाल, त्रिपुरा और आसाम, तीनों जगह पे तो बहुत ही ज्यादा।
तीनों चीज़ों
और एक मैं यहाँ पे ये भी जिक्र करना चाहूंगी कि जब bangladesh में सब कुछ हुआ और हिंदुओं पर हमले की खबरें आई, तो यहाँ दिल्ली से बगल में गाजियाबाद में एक स्लम में आ, सारा हिंदुत्व, उग्र हिंदुत्व वाली फोर्स पहुंच के वहां पे तहस नहस करती है, पिटाई करती है और कहती है कि बांग्लादेशी मुसलमान हैं। बाद में उत्तर प्रदेश पुलिस कहती है कि नहीं नहीं, ये तो यहीं के मुसलमान हैं। तो नफरत तो बांग्लादेशी मुसलमानों के नाम पे बहुत आ, फैलाई हुई है।
दूस हाँ दूसरों को उस पर निशाने में लाया जाता है, बस तो इसका असर bangladesh पे नहीं पड़ेगा ये नहीं सोचना चाहिए। अगर आप बांग्लादेशी मुसलमान करके आप अपना अंदरूनी उल्लू को सीधा करना चाहोगे तो उसका असर bangladesh में कॉम्युनल असर पड़ेगा। तो वो काउंटर कॉम्युनलिज्म कहें, कॉम्युनलिज्म कहें, और ये नहीं भूलना चाहिए कि जमात की वहाँ पर ताकत है। वो जब pakistan के खिलाफ वहाँ पर संघर्ष हुआ था, जमात pakistan के साथ था, इसमें कोई दो राय नहीं है, पर उसका ताकत अभी भी है और एकदम ख़त्म नहीं हुआ, ये हमें समझना चाहिए। तो उसको खुले खुला मैदान दे देते हैं अगर हम इस तरह से किसी भी इसी भी लगातार बोलते रहते हैं।
यहाँ पे लगातार बोलते रहते हैं,
तो ये चीज़ें हमारे लिए अंदरूनी politics भले ही करे, ऐसे अंदरूनी politics ना करे जिसका उल्टा असर जो है हमारा नेबर पड़ोसी देश पे पड़े, और इसका पड़ोसी देश पड़ोसी पड़ोसी देश में इसका असर है।
पड़ोसी देश पे पड़ा।
ये हमें साफ हो जाना चाहिए हमें इस बात की कि इन चीज़ों का असर bangladesh पे पड़ा है और उससे वहाँ की जो कॉमनल फोर्सेस है उनको इसका ताकत मिलता है। तो ये चीज़ अभी हमें इस तरह से देखना चाहिए। हमने तो करीब करीब हमारे सब चीज़ें हसीना के तरफ ही कर दिया था, वही हमारे उनके क्या के बैग में डाल दी, झोली में डाल दिया था।
जी। हम्म।
तो हमारा गुडविल जो है अगर sheikh hasina से सिर्फ जुड़ा हुआ होता है तो हम कमज़ोर होते हैं बंगाल bangladesh के अंदर। तो हमें और एक क्या कहेंगे ब्रॉड बेस्ड हमारा अप्रोच bangladesh के ऊपर होनी चाहिए। ये भी हमारे लिए, हमारे राजनीतिक पार्टियों के लिए, खास तौर पे जो सत्ता में है उनके लिए ये भी एक सबक होनी चाहिए।
जिसके बारे में मोहम्मद Yunus पहले से ही कह रहे थे कि भारत का स्टैंड सही नहीं है, sheikh hasina के पक्ष में ही वो सारी की सारी चीजें देख रहे हैं। एक आखिरी सवाल आपसे, हालांकि भविष्यवाणी करना संभव नहीं है किसी के लिए भी, लेकिन फिलहाल Srilanka में जो हुआ उससे बहुत फर्क दिखाई दे रहा है bangladesh, pakistan में जो हुआ उससे भी फर्क दिखाई दे रहा है bangladesh में, जो अभी की मौजूदा स्थिति है। तो क्या यह माना जाए कि मोहम्मद Yunus और जो उनकी सोलह सदस्यीय टीम उन्होंने बनाई है, जिसमें छात्र संगठनों को भी शामिल किया और छात्र संगठनों ने कहा है कि हम अपनी पार्टी भी बनाएंगे, तो क्या आपको लगता है कि एक पॉलिटिकल रिजॉल्व की तरफ bangladesh का ये जो संकट है ये बढ़ सकता है? इसमें पोटेंशियल्स दिखाई दे रहे हैं अभी तक? अगस्त पांच से शुरू हुआ, हम अगस्त अंत में हैं।
मुझे तो लगता है कि pakistan और Srilanka का सबक bangladesh ने लिया है और इसीलिए वहाँ पर एक बड़ा सेक्शन है जो उस रास्ते पे नहीं गया जो pakistan में गया गए और जो Srilanka में गए। तो उन्होंने आर्मी को नहीं बुलाया कि आप ही आके कमान संभालिए, ये नहीं कहा, और ये भी नहीं कहा कि हम ही सब कुछ करेंगे और जो है हमारे कहने पे पूरा पूरा bangladesh की सरकार चलनी चाहिए। तो ये दोनों चीज़ें नहीं हुआ। तो ये भी है कि जिस तरह से वहाँ पर जो एंटी राजपक्षे जो बहुत बड़े पैमाने जो फीलिंग्स था और उस उसके लिए वहाँ पर पूरी सरकार को उन्होंने इलेजिटिमेट समझा, यहाँ पर उस लेवल पे चीज़ें नहीं पहुँची। और एक संभावना अभी भी है कि ये अभी इंटरिम सरकार जो बनी है इसके ज़रिए bangladesh को स्टेबलाइज किया जा सकता है, संभावना है। और ये भी अच्छी बात है कि बड़े पैमाने पे ये समर्थन हुआ है कि Secular मुल्क bangladesh रहना चाहिए और दोस्ती सारे मुल्कों के साथ रहना चाहिए, क्योंकि वो भी समझते हैं कि इस तरह से सबके साथ लड़ाई करके, झगड़ा करके और अंदरूनी दरार को बढ़ा के हम आगे नहीं जा सकते।
जिंदा नहीं रह सकते।
तो ये एक bangladesh की पॉलिटिकल मैच्योरिटी कहिए, हो सकता है कि मेरे ख्याल से bangladesh की मैच्योरिटी एक लेवल पे पहुंची है जो Srilanka और pakistan में हमें देखने को नहीं मिला। पॉलिटिकल क्लास, ब्यूरोक्रेसी, मिलिट्री क्या इसमें क्या भूमिका प्ले करेगी, ये बहुत हद तक इस पे मैटर करेगा, बहुत हद तक इस इसी इसी चीज़ पे निर्भर करता है bangladesh की भविष्य।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। और इसी के साथ मैं दर्शकों को याद दिला दूं कि गाजा में जो चल रहा है, जिस तरह से जेनोसाइड चल रहा है, जिस तरह से बाकी ऑनस्लॉट है वहां पर, उस पर भी हमारी निगाह बनी हुई है, उस पर भी हम आपके साथ आने वाले दिनों में बातचीत करेंगे। फिलहाल शुक्रिया।